स्वागत है आपका आपके अपने ITI एक्जाम यूट्यूब चैनल पर आज हम इंटर्चेंजबिलिटी और विने में सिलता के बारे में पढ़ेंगे ये क्या होती है इससे क्रिश्चन कैसे आते हैं ये ITI सेकंड येर में और जो अन्य परतियोगी परिक्षाय होती है उसमें बहुत ज़्यादा पूछा जाता है इंडेस्ट्री के अंदर विनि में सिलता है यानि इंटर्चेंजबिलिटी क्यूं आवश्यक है सबसे पहले हम इंटर्चेंजबिलिटी को जानते हैं इंटर्चेंजबिलिटी pronounce modules में होता क्या है तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग पार हैं, allowance हैं, fits हैं, वो यहीं से शुरू होते हैं, कि आपको दो assembly करनी है, तो कौन सा fit आएगा, है ना, shrinkage fit होता है, जैसे free fit होता है, lose fit होता है, वो सब fit tolerance आएंगे, आपके unilateral tolerance, bilateral tolerance, वो सब आएंगे, तो यह आपको ध्यान से देखना है, यहां से शुरू आत होती है, interchangeability से इस chapter क और धिरे-धिरे हम topic wise question देखते जाएंगे, और इसके question को हल करते जाएंगे, और धिरे-धिरे सीखते जाएंगे, कैसे, सबसे पहले आते हैं, interchangeability पे, interchangeability है क्या, आपने देखा होगा, जैसे कोई भी बड़ी जो है company होती है, जैसे मान लिजी आफ hero, hero motor course है, तो hero company क्या कराती है, इसके vendor है, बहुत सारी, ठीक है ना, बहुत सारे vendor है, इसके अलग-अलग part बनाते है, इसकी गाड़ी के, जैसे motor cycle होगी, इस प्लेंडर, तो इसके part बहुत जगह पे बनाए जाते है, फिर ये क्या करती है, सब जगह से part को मंगवाती है, और उसे फिर assemble करती है, जब assemble कर करती है, तो इन्हें किसी भी परकार की कोई अन्य किरिया नहीं करनी पड़ती, वो parts साथ के साथ fit होते चले जाते हैं, तो बिना किसी किरिया के, वो जब fit हो जाते है, तो assemble होने के बाद आपकी गाड़ी तैयार हो जाती है, जबकि part आपके अलग-अलग स्थानों से बन के आए हैं, ठीक है ना, तो बिना किरिया के फिर वो assemble हो जाते हैं, तो यही क्या है, इसे ही बोलते है, interchangeability, यानि आप जो है, माली जे आपकी बाइक का कोई part खराब हो जाता है, तो आप कहीं भी हो, तो market से उसे दुबारा purchase कर सकते हैं, और वो बिना कुछ आपकी गाड़ी मे किये केवल वो ही part निकाल, जो खराब हो गया है, उसे निकालेंगे, उसकी जगे दूसरा लगा देंगे, तो ऐसा कैसे हुआ, यह interchangeability के कारण हुआ है, तो interchangeability बहुत useful है, तो इससे क्या होता है, जैसे हमने mass production किया, mass production यानि बहुत सारे part कहीं हजारों की संख्या में, छोटे 1000 में से कोई सा भी piece हम उठा के check कर सकते हैं, तो उन 1000 में से कोई सा भी piece उस पे fit होना चाहिए, जिस मानक के अनुसार वो बना हुआ है, फिर दूसरा उठा के देखेंगे, तो सभी लगते चले जाएंगे, तो यह क्या हुआ, interchangeability, यानि एक ही part को जो है हम कभी भी change कर सकते है यदि वो खराब हो जाए, किसी भी machine part का या फिर हम उन्हें assemble करते हैं, जिससे हम पूरी machine बनती है, उसके part अलग-अलग जगह पे जो हैं, डिजाइन होके जो हैं, फिर बन के finish product आते हैं, फिर उन्हें assemble करते हैं, तो वो आराम से assemble हो जाते हैं, तो यह सब interchangeability के कारण ही, जो है, ऐसा संभव हो पाया है, ठीक है न, तो जैसे ही बोलते है, विने में sealता, हिंदी में से बोलते है, विनी में sealता, interchangeability को, ठीक है न, तो आप जो है, ऐसे interchangeability को समझ सकते हैं, ठीक है, तो जैसे मान लीजे, जैसे आप bike चलाते हैं, मान लीजे आपकी clutch का तार तूट गया, तो आप कहीं से भी इसे डलवा सकते हैं, तो क्या है एक standard है, standard के अनुसार उसे follow किया गया है कि इतने मोटाई का इस नंबर का तार जो है, बाइक में डल जाएगा, अगर किसी की खराब हो जाती है, तो आप उसे कहीं से भी change करा सकते हैं आराम से, यह नहीं कि आपको जहां से वो खरीदी थी, महीं जाना पड़ेगा, तो यह सा किस कारण हुआ है, एक standard एक मानक बनाया गया है, standard स्थाबित किया गया है, तो उसी के नुसार फिर दूसरी कमपनिया भी वैसाई पार्ट तयार कर रही है, तो खराब हो गया तो आप आराम से कहीं भी उसे change करा सकते हैं, तो यही क्या कहलाती है, interchangeability, ठीक है न, उसके बाद फिर हमारे आते हैं कुछ size होते हैं, size जैसे वास्तिक size, जिसे actual size बोलते हैं, अगर आप किसी object की विमाओं का अध्यान करते हैं, उन्हें नापते हैं, तो वो क्या होगे, actual size, माली जी आपके सामने कोई चीज रखी है, त इसकी विमाओं कितनी है, लंबाई उचाई, चोडाई, इसका ध्यान के आपने बताया, तो यह क्या होगे, actual size, यानि actual में वो इतना है, ठीक है न, फिर होता है, basic size, basic size यानि, basic size जो, जिसके ओपर हम, जो है, basic size के ओपर हम, क्या देते हैं, tolerance, limit देते हैं, कि इसमें कुछ छो बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी product को 100% जो drawing में दिया होता है, ऐसा बनाना बिल्कुल संभव नहीं है, ऐसा क्यों, क्योंकि आपकी, आपकी जो machine के part होते हैं, जिन से finished product निकलता है, उसमें भी कुछ ने कुछ tolerance दिया होता है, ठीक है न, जो आपका कच्चा material आता है, आपको finished product बनाना है, तो उसमें भी असुदता होती है, वो भी बिल्कुल pure तो नहीं होता, फिर आपके बहुत सारे जो है, इफेक्ट पढ़ते हैं, जैसे environment का effect पढ़ता है, है न, तो उससे भी इसकी विमाओं में कुछ न कुछ कमी, या फिर बढ़ना, फैल जाना, करते हैं, फिर जो basic size होता है, जो आपकी drawing में दिया होता है, फिर हम उसमें क्या करते हैं, उसमें थोड़ा सा क्या करते हैं, tolerance दे देते हैं, उसकी सिमाओं में, माल लीजे कोई चीज, 100 mm की बनानी थी, तो हम इसमें थोड़ा सा tolerance दे देंगे, कि या तो ये 99, या 101, यानि अ एक size की, जो अगर basic size हमारा कितना हो गया, handed, और limit size हो गया, फिर हमारी ये, या तो वो 99 हो, या फिर 101, या 101 mm हो जाए, तो भी हम, वो acceptable है, वो चल जाएगा, तो इससे क्या होता है, हमारे जो product हैं, वो खराब नहीं होते हैं, हमारा जो ज़्यादे scrap नहीं जाता, reject नहीं होते हमारे product आसानी से ले लिए जाते हैं, तो इससे ये भी फायदा होता है, mass production में बहुत बड़ा फायदा है, interchangeability का जब हम व्रद पादल करते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा होता है इसका, ठीक है ना, तो इससे हमारा production का जो rate है, वो बढ़ जाता है, इस crab भी नहीं आते जाता है, ठीक है, तो ये interchangeability हुआ, और मैंने थोड़ा basic size के बारे में बताया आपको, और actual size वो होता है, जब जो भी worker है, वो उसमें मशीनिंग कारिये करने के बाद आपको finished product देता है, जो बाद में आप फिर उसे ना, वो बिलकुल क्या होता है, वास्टिक size आपको दिखा पर जो है, आप उस पर क्या करते हैं, लिमिट लगा देते हैं, यानि उसकी dimension पर अपनी तरफ से फिर tolerance दे देते हैं, तो tolerance देने के बाद क्या हो जाता है, वो nominal size हो जाता है, nominal size के बाद आप finished product निकालते हैं, फिर उसे ना आपते हैं, तो वास्टिक size हो जाता है, तो इस तर इसमें दिया गया है कि अव्याओ के आयामो का मापा गया आकार ही कहलाता है क्या कहलाता है जो हमने कोई भी आप ये समझे कि हमारे पास ये एक जो है एक अबजेक्ट दिया हुआ है हम इस अव्याओ के आयामो को नाप रहे हैं ठीक है ना तो ये क्या कहलाएगा जो हमने देखा है उतना ही तो नाप पेंगे या इससे कम जादे थोड़ा ही नाप देंगे इसमें तो कोई लिमिट लगाने की जोरत नी हमारे पास अबजेक्ट दिया हुआ था तो हमने से नाप लिया ये इसकी लंबाई है ये चोड़ाई है तो हम इससे बता देंगे कि इतने इतनी इसकी लंबाई होगी इतनी इसकी चोड़ाई होगी इसमें तो कोई लिमिट लगाने की जोड़त नी तो ये इसका क्या कहलाएगा वास्तविक actual size है ये इसका हमने नापके बतादिया कि तो इसमें option देखो क्या क्या दिए गए है mool आकार होगा इसका अनुमत आकार होगा सामान्य आकार होगा या वास्ट्री ये इसका actual size है जो इसके आयामों को माप कर और आकार को देखकर जो बताया जाता है वो क्या होता है वास्त्वी का अकार उसका तो इसका option D सही हो जाएगा बिल्कुल correct हो जाएगा ना तो ये मूल अकार है basic size तो ही नी basic size तो drying के उपर दिया जाता है अनुमत यानि limit लगा कर limit लगा कर तब दिया जाता है जब हमें finish product प्राप्त करना हो तो basic size के उपर हम limit लगाते है तो तब अनुमत अकार प्राप्त होता है सामान्य अकार जो सामान्य अकार ये हो नहीं सकता तो ये क्या है जब हमें नापने के बाद हमें इसका वास्त्विक जो है आया हमों का हमें से पतालत चल गया तो हमें से वास्त्विक आकार कहेंगे तो इसका option number D बिल्कुल सही हो जाएगा तो ये question number 1 complete हो गया ये इस प्रकार से interchangeability से सम्मन्धित ये question आते है तो थोड़े से confusing लगते हैं ये तो अगले question की तरफ चलते है तब तक ये हुआ question number 2 सभी आंत्रिक लक्षनों को किस रूप में संदर्वित क्या जाना होता है जितने भी अभी ये देखे इस chapter के अंदर दो चीज का यूज होने वाला है एक hole, एक soft एक तो hole, एक soft जितने भी आंत्रिक internal dimensions को measure करेंगे वो सब hole के अंतर गताएंगी और जो बाहिये व्यास हो गया या square type हो गया या कुछ भी हो गया जो बाहिये dimension है जो बाहिये भी माये हैं बाहिये लक्षन होंगे वो संदर्वित की जाएंगे soft के रूप में अब ये नहीं कह सकते कि वो होल या soft होना चाहिए वो किसी भी तरह का object होता है यदि हम उसकी आंत्रिक dimensions की बात करेंगे तो वो होल के अंतर गताएगा और अगर हम उसकी बाहिये dimensions के बारे में बात करेंगे तो वो soft के accordingly आ जाएगा ठीक है ना तो इस chapter के अंदर यही है तो इसने पुचह है सभी आंत्रिक लक्षनों को किस रूप में संदर्वित किया जाना होता है तो होल बोलते हैं शिद्र को, शिद्र के रूप में इसमें दियावा है मूलाकार, छढ़ उपियोक्त सभी, मतलब ऐसा हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है तो इसमें केवल और केवल आंत्रिक लक्षनों को शिद्र के रूप में संदर्वित किया जाता है ठीक है ना, और अगर बाहिए होता तो वो साप्त के रूप में, ठीक है तो यह question number 2 भी आपका complete हो गया है, अब चलते है question number 3 की तरफ question number 3 देखिए किसी पार्ट को बनाने के लिए drying में जो size दिया होता है और जिस पर छूट दी जाती है उसे कहते है, basic size सिद्धी सी बात है, अभी बताया था मैंने, जिस पार्ट को बनाने के लिए drying में जो size दिया है और जिस पर छूट दी जाती है उसे basic size बोलते हैं जब छूट देने के बाद हम उसे machine के लिए ले जाते हैं छूट देने फिर nominal size हो जाता है और machine से finish product निकलने के बाद फिर क्या हो जाता है actual size यानि vast week size ठीक है ना तो अब यह क्या कहलाएगा किसी part को बनाने के लिए drawing में जो size दिया होता है जिस पर छूट दी जाती है उसे basic size कहते है basic size पर ही छूट दी जाती है तो इसका option number B बिलकुल सही है ठीक है ना तो यह आपका B हो गया सही बिलकुल तो अब चलते हैं अगले question की तरफ question number 4 यह आपको थोड़े ध्यान रखने है कुछ definitions आएंगी इनका मतलब आपको कुछ इस तरह के symbols आएंगे वो आपको याद रखने है तो जैसे यह question आया है अब इसे इसमें दिखा गया है BIS के अनुसार Bureau of Indian Standard एक BSI होता है British Standard Institution करके रहता है यह BIS है Bureau of Indian Standard के अनुसार होल को व्यक्त किया जाता है तो होल को बताना है यह IT 1 IT 0 IT फिर एक series है IT 16 तक यह plus यह minus के द्वारा C option दिया है A, B, C और Z के साथ छोटा सा C लगावा है ठीक है ना या फिर small A, B, C, Z, C ठीक है ना तो इसका जो सही option है वो C है A, B, C होल को ऐसे A, B, C और Z, C तक series बनाई गई है तो यह आपको याद रखना है यह होता है BIS के अनुसार होल व्यक्त किया जाता है Capital A, Capital B, Capital C कोमा करके और कहां तक Z, C तक ठीक है ना तो इसका option number C सही हो जाएगा ठीक है अब चलते हैं अगले question की तरफ अब यह देखे question number 5 यह अभी जो मैं विन्य में सीलता बता रहा था उसी से आया है निम्न में से कौन सा विन्य में सीलता का लाब नहीं है लाब नहीं है इसके लाब तो बहुत सारे है इसके लाब बता दूँ मैं एक बार इससे क्या है पार्टों में interchangeability होने से जो है क्या होता है हमारा जो पार्ट reject बहुत कम होते है ठीक है काम करने में समय कम लगता है ठीक है लागत कम लगती है mass production बढ़ जाता है ठीक है ना ये सब चीज होते है इससे फिर क्या होगा ज़्यादे रोजगार उपलब दोते है जब mass production होगा तो ज़्यादे लोगों की जरूरत पड़ेगी वो सब रहेगा ठीक है ना खराब पार्ट भी आसाने से बदले जा सकते है इसके अलावा जो उत्पादित पार्ट है उसके लागत में कमी आ जाती है ठीक है ना तो इसने पुछा है कि इसमें से इसका लाब नहीं है नहीं है तो इसमें देखी option अब हम option देखते हैं इसमें कौन सा सही होगा friction तथा through TV धी अपनानी पड़ती है ठीक है यानि friction क्या बोलते है में test करना पड़ेगा through TV धी अपनानी पड़ेगी या फिर spare market में उपलब दोते हैं ये तो इसका लाब है कि हमारे एक जैसे part बहुत सारे लोग बना सकते हैं उतने ही tolerance के तो आप कहीं से भी इसे purchase कर सकते हैं तो market में easily available हो जाएगा आपका part ये तो इसका हो गया पार्टों की कीमत कम होती है बिल्कुल सही है इससे क्या होगा पार्ट की कीमत में भी कमी आ जाती है जब mass production होगा तो आपके reject कम होगे तो आप की कीमत घट जाएगी उत्पादन बढ़ता है बिल्कुल विनेमे सिल्ता का एक लाव ये भी है कि इससे उत्पादन बढ़ जाता है mass production में यूज होती है सबसे ज़्याद है तो इसका जो है इसका ये लाव बिल्कुल नहीं है परिक्षण तथा त्रूटी विधी अपनानी पड़ती है तो इसका option ए सही हो जाएगा परिक्षण तथा त्रूटी विधी अपनानी पड़ती है तो ये question आपका complete हुआ अब देखते हैं अगला question question number 6 विने में सील्ता के लिए निमन में से किसका उपयोग उपयुक्त नहीं है किसका उपयोग उपयुक्त नहीं है ये बताना है ठीक है हम विने में सील्ता यानी interchangeability में किस-किस को रखते हैं पहले देखते हैं किस-किस को रखते हैं जिससे हमारा part बन सके कब बनेगा जब हम limit fit and tolerance को उपयोग करेंगे तब ही तो सब लोग बनाएंगे तो कहीं से भी part product होके हमारे यह आ जाएगा तो easily assemble हो जाएगा अगर वो within limit है अगर हम कहेंगे कि perfect hand red का बनाएं तो ऐसा तो होगा नहीं अगर वो limit के अंदर है हमने उसके उच्च सिमा और निमने सिमा दी विए उसके अंदर बना के दिया है तो वो असानिस से हो जाए fit कर दिया जाएगा तो यह तो होगा बिल्कुल limit fit way tolerance jig M fixture के साथ भी होगा पार्टों को बिना tolerance के तयार करना limit gauge का प्योग करना limit gauge का तो प्योग होता ही है इसमें जो भी आपका पार्ट बनाना होता है तो उसके लिए हम एक gauge तयार कर लेते हैं उस limit का तो उसे बार-बार लगा के चेक करते रहते हैं कि हमारा product उस limit के अंदर बन रहा है या नहीं बन रहा है तो limit gauge का प्योग भी होता है पार्टों को बिना tolerance के तयार करेंगे तो फिटी नहीं होगे तो ऐसे पार्ट का कोई चित्य नहीं होगा तो खराब हो जाएगा रिजेक्ट हो जाएगा तो अगर बिना पार्ट के tolerance तयार नहीं हो सकता तो विने में सीलता के लिए उपयोग उपयुक्त नहीं है ये नहीं है तो पार्टों को बिना tolerance के तयार करना तो बाकी आपका A, B, C तो सही है यानि इन्हें तो हम यूज कर सकते हैं तो इस परसंद के हिसाब से आपका question number जो 6 है इसका answer C हो जाएगा पार्टों को बिना tolerance से तयार करना विने में सीलता के लिए निमन में से किसका उपयोग उपयुक्त नहीं है पार्टों को बिना tolerance से तयार करना तो फिर विने में सीलता नहीं रहेगा interchangeability नहीं रहेगी कि अगर हम पार्टों को बिना टोलरेंस के तैयार कर रहे हैं, फिर वो कहीं fit होंगे, नहीं होंगे, इसका कोई भरोसा नहीं है, तो इस हिसाब से इसका answer number, जो option number है, तीसरे वाला C बिल्कुल correct हो जाएगा, तो ये, आगे चलते हैं, ये question number 7, question number 7 में दियावा है, saft basis पद्दती में, saft basis पद्दती क्या होती है, saft basis पद्दती में, saft के size को स्थिर रखा जाता है, जिस भी basis की पद्दती होगी, उसे स्थिर कर दो, ठीक है, saft basis पद्दती में, saft इस्थिर रखी जाती है, और fitting के अनुरूप hole के size को बड़ा छोटा किया जाता है, भाई जैसे हमें fitting चाहिए है, वैसे hole को जो है, छोटा या बड़ा करते है, saft basis पद्दती में, saft fix रहेगी, उसके size को बिलकुल इस्थिर रखा जाएगा, उसमें कोई change नहीं होगा, और change किसमें होगा, hole में change होगा, तो hole को saft के या fitting के अनुसार फिर बड़ा छोटा कर सकते हैं, तो यह होती है, saft basis पद्दती, तो इसका option number B बिलकुल correct है, saft का size इस्थिर रखा जाता है, और fitting के अनुरूफ hole के size को कम या जादा करते हैं, यह ध्यान रकना है, saft basis पद्दती में, saft का जो size है वो इस्थिर रखा जाता है, और fitting के अनुरूफ hole के size को कम या जादा करते हैं, बागी, saft hole से बड़ी होती है, यह भी इसका मतलब नहीं है, hole का size बड़ा रखा जाता है, यह भी नहीं है, और नीचे एक, नीचे जो है, यह दिया, hole का size, इस्थिर रखा जाता है, और fitting के, अनुरूफ soft का size, ज्यादा या कम किया जाता है, यह hole, जब hole स्थिर रहेगा, तो hole basis पद्दती हो जाएगी, फिर soft को कम ज्यादा करेंगे, तो दो पद्दतियां है, एक hole basis, एक soft basis, तो यह soft basis उची है, जब hole basis आएगी, तो hole के size को स्थिर रखेंगे, उसके अनुरूफ fitting के अनुसार, हम soft के size को घटा बढ़ा सकते हैं, तो इस हिजाब से आपका option number B बिलकुल सही है, जो D वाला option है, वो hole के लिए है, तो आप जो है, इसका बिलकुल confuse होने की जरूरत नहीं है, जो भी basis पद्दती है, उसे इस्थिर रखना है, बस soft basis में soft इस्थिर रहेगी, hole basis में hole इस्थिर रह ठीक है, तो इसका B option बिलकुल correct हो जाएगा, अब चलते हैं, अगले सवाल की तरफ, देखते हैं, ये वाला question, इसमें क्या है, ये देखो, hole basis पद्दती आगी पहले, soft basis पद्दती थी, अब hole basis पद्दती है, तो easy हो गया, hole का size बड़ा होता है, बिलकुल गलत, hole का size छोटा होता है, ये भी नहीं होगा, hole का size इस्थिर रखा जाता है, और fitting के अनुसार, soft का size कम या जादे रखा जाता है, बिलकुल सही, soft का size इस्थिर रखा जाता है, और ये, ये soft basis पद्दती का है, तो इसका option number, C सही हो जाएगा अबीद बताया था, दोनों बेसिस पदतियां बताई हैं, तो अब की बार होल के बारे में पुछा है, तो होल का साइज इस्तिर रखा जाएगा, और फिटिंग के अनुसार साफ्ट के साइज को कम्या ज्यादा कर दिया जाएगा, तो इससे आपका ओप्सन नंबर C बिल्कु होते हैं, क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा कॉंप्लिकेटिड सा है, तो आपको हर चीज बड़े ध्यान से पढ़नी है इसमें, तो इस हिसाब से इसका ओप्सन नंबर C बिल्कुल क्रक्ट है, तो ये सही हो जाएगा, अब चलते हैं अगले क्यूश्चन की दरफ, क्यूश्चन नंबर 9, एक ही आकार प्रकार एम प्रिशुद्धता वाले तथा एक ही प्रकार की मशीन में फिट योग्य पार्ट को क्या कहते हैं, ठीक है न, ये क्यूश्चन आया है, एक ही आकार, यानि सबका जो है, आकार एक ही है, एक ही आकार प्रकार एम प्रिशुद्धता वाले तथा एक ही प्रकार की मशीन में फिट होने योग्य पार्ट को कहते हैं, ठीक है, ये देखे, आपने पार्ट बहुत जगे बनाए हैं, और एक ही आकार के हैं, उनका जैसे मान लीजिए आपने, आप कोई भी इंजन का 25 नमबर का डलता है, फिर 50 का, फिर 75 का, ऐसे, मान लीजिए 25 नमबर का है, तो अलग-अलग कमपनिया बनाती हैं उसे, ठीक है न, वो एक ही आकार के हैं, एक ही प्रकार के, पिश्टन है तो पिश्टन नहीं रहेगा, तो कमपनी भले, ये अलग-अलग क्राउन का आता है, भूशाका आता है, ये सब, लेकिन वो फिट तो किसी भी बाइक में, किया जा सकता है, वो बस बोर इस हिसाब से होना चाहिए, तो एक ही आकार, एक ही परकार का होने, और एवम परिशश्टता वाले, एक ही परकार के, मशीन में फिट होने वोग्गे पार्ट को, क्या कहते तो उसे क्या कहेंगे विने में शील पार्ट कहेंगे इंटर्चेंजेबल क्योंकि उसे आसानी से इंटर्चेंज किया जा सकता है भाई पूराने वाला जो खराब हो गया उसे निकाल लो और नया जो भी है उसे डाल लेजिए ठीक है ना ना तो इसे बेसिक साइज पार्ट कह परकार के परकार की परिशुद्धिता हमें बनाय जाते हैं ठीक है और यही परकार की मशिन में फिट होगं तो उसमें बाइक सिलेंडर है उसमें एक स्पेसिफिक टाइप का पिश्टन आता इसंग में जालेटा है क्यूंकि आपने और बाइक भी देखियोंगी तो उसमें क्या है उसमें अलग्त रहेगा फिस्टन होता है मतलए उसकी जो है चोडाइ उसका डायमेटर जैधना हो सकता है हो ता बि अधो तो पूछता है कि किस गाड़ी में डालना है, तो उसी टाइप के वो जो है, आपको पिस्टन देगा, कि आपको किस कमपनी का चाहिए, तो हिरो का अपना भी आता है, और जो वेंडर कमपनिया हैं, वो भी बना रही है, जो मार्केट में अवलेवल हैं, तो वो एक ही स्पेसिफिक बाइक के लिए अलग-अलग निकाल ले हैं, ठीक है ना, तो इस हिसाब से वो क्या है, विनी में सिल पार्ट होते हैं, जो आराम से इंटरचेंज हो जाते हैं, तो इस त्रेस का ओप्सन नमबर A बिल्कुल क्रक्ट हो जाएगा, अब देखते हैं अगला ये अच्छा विश्चन आया है, ISO सिस्टम के अनुसार होलो के परकार होते हैं, ये ISO के अनुसार पुछा है, अच्छा ये तीन सिस्टम हो गया, एक तो BIS हो गया, ठीक है ना, और एक हो गया, BSI, एक ISO, Bureau of Indian Standard, British Standard Institution, और ये हो गया, International Standard Organization, तीन हो गये, ठीक है ना, तो तीनों के अनुसार अलग-अलग हैं, तो इसमें देखते हैं, पुछा क्या है, International Standardized Organization System के अनुसार, होलों के परकार होते हैं, कितने परकार के होल बताए हैं, ठीक है ना, तो जो इंटरनेशनल पदती है, उसके अनुसार 28 परकार के होल होते हैं, ठीक है ना, कितने परकार के, 28 परकार के होल होते हैं, ठीक है, और 28 परकार की ही साफ्थ होंगी, जब 28 परकार के होल हैं, तो 28 परकार की ही साफ्थ होंगी, ISO के अकोर्डिक, ठीक है, जबकि Bureau of Indian Standard के अनुसार, साड़े 400 परकार के होल हैं, और साड़े 400 परकार की साफ्थ है, 450, ठीक है ना, तो यह रहता है, तो यहां तक आपके समझ में आ गया होगा, ठीक है, तो इसी परकार जो है, आप साड़े 400 परकार, जो 450 टाइप के होल, और 450 टाइप की साफ्थ होती है, ठीक है, और यह इसमें पुछा गया था, International Standard Organization System के अनुसार होलों के परकार होते हैं, 28 ही परकार की साफ्थ हैं, इससे 6 कुश्यन बन जाते हैं, आपके, दो तो इसके होगे, दो इसके होगे, और दो ही ISO होगे होगे, ठीक है न, तो यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तो इस परकार से आपके, यह दस्वा विश्चन भी, कंप्लीट हो गया है, तो आपको याद रखना है, ISO सिस्टम के अनुसार होलों के परकार जो हैं, वो 28 है, ठीक है, तो आज का,